Hello everyone, welcome back to my channel cook different with me. Friends, आज हम बनाएंगे kathal ki sabji एक अनोखे तरीके से, जो बिना मेहनत के कम टाइम में बनकर तैयार हो जाती है हमारी सुपर हेल्दी और टेस्टी kathal ki sabji. तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी रेसिपी। इसमें मैंने 500gram kathal लिया है। इसे 2-3 पानी से अच्छे से धो लिया है। इसके स्लाइसेस को हमें मोटा नहीं रखना है। इसी तरीके से जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं इतनी ही मोटी स्लाइसेस रखेंगे। इसमें हम ऐड करेंगे 2 बड़े साइज़ के प्याज, इस तरीके से थिन स्लाइस किए हुए। इसमें ऐड करेंगे लहसुन की कलियाँ, 6-7 लहसुन की कलियों को इस तरीके से काट लिया है। 2 हरी मिर्चों को बीच में से स्लाइस कर लिया है। इसके बाद ऐड करेंगे इसके अंदर एक बड़े साइज़ का टमाटर, जिसे हमने इस तरीके से काट लिया है। फ्रेंड्स, इस रेसिपी में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता, ये बड़े आसानी से बन जाती है। इसमें ऐड करेंगे कुछ मसाले, हल्दी पाउडर 1 टीस्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, 1 टीस्पून धनिया पाउडर ऐड करेंगे, 1 टीस्पून भुना जीरा पाउडर ऐड करेंगे और 1 टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। इसके बाद इसके अंदर हम सॉल्ट डालेंगे अकॉर्डिंग टू टेस्ट। फ्रेंड्स, ये सब्ज़ी बहुत आसानी से बन जाती है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता और बहुत ही हेल्दी तरीके से ये सब्ज़ी बनाना बता रही हूँ मैं। और आप इसके अंदर अब ऐड करिए 2 बड़े चम्मच mustard oil. Mustard oil में ही ये सब्ज़ी बहुत अच्छी बनती है। आप इसे mustard oil में ही बनाएं। अगर आप mustard oil में नहीं बनाना चाहते तो आप कोई, कोई भी ऑयल ले सकते हैं। mustard oil डालने के बाद हमें इस सब्ज़ी को अच्छे से मिक्स देना है। इस सब्ज़ी को अच्छे से मिक्स करेंगे, सभी मसाले इसके अंदर जो टमाटर प्याज डाला है हमें ऊपर नीचे करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप चाहे तो इसे हाथों से भी मिक्स कर सकते हैं। इसे मिक्स करते हुए हमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि हमारे जो पीसीज हैं, kathal के जो पीसीज हैं, ये बिखरे नहीं। इस तरीके से हमें इसे स्पून को अंदर की तरफ करते हुए इस तरीके से मिक्स करना है। आप देखिए वीडियो में मैं आपको कैसे बता रही हूँ। इस तरीके से हमें सभी को अच्छा एक मिक्स देना है और फिर हम फ्रेंड्स इसे 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखेंगे, जिससे हमारे मसाले और सॉल्ट जो है ये सारा आपस में मिक्स हो जाए और सभी फ्लेवर kathal के अंदर चले जाए। मैंने कुकर ले लिया है। कुकर में 2 बड़े चम्मच mustard oil डालकर उसे अच्छे से गर्म कर लिया है। 2 लाल मिर्च और 1 टेबलस्पून जीरा डालेंगे और इसके बाद जो हमने मिक्स करके अपने kathal को रखा है उसे हम आराम से धीरे-धीरे करते हुए कुकर में डाल देंगे। इस सब्जी को फ्रेंड्स आप इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये सब्जी बड़े आसानी से और कम टाइम में बनकर तैयार हो जाएगी। ये सब्जी भुने हुए तरीके से हम बनाएंगे। सब्जी फ्रेंड्स बहुत टेस्टी लगती है, पूरी के साथ, पराठे के साथ, और बिल्कुल भी टाइम नहीं लेगी। मैं आपको आगे दिखाऊंगी कि जिस तरीके से मैंने आपको ये मिक्स करके बनाना बताया है, इसमें आपका टाइम तो बचेगा ही, साथ ही साथ ये सब्जी बहुत ही अच्छे भुने हुए बनकर तैयार हो जाएगी।
तो है ही, साथ में बहुत ही टेस्टी भी है। इस तरीके से हमें कड़छी को चारों साइडों से घुमाते हुए चलाना है। हमें ये कटहल को बहुत ज़्यादा घुमाना नहीं है, नहीं तो हमारी सारे kathal ki sabji बिखर जाएगी। ये देखिए मैं आपको एक बार फिर से बताती हूँ। इस तरीके से हमें कड़छी को अंदर की तरफ करके उससे फिर हमें घुमाना है। ये देखिए, और ये सब्ज़ी फ्रेंड्स तले से बिल्कुल नहीं लगेगी। हमें लो फ्लेम करके इस सब्ज़ी को हमें रख देना है, जिससे ये धीरे धीरे बनती रहेगी। आप इस पूरी सब्ज़ी को लो फ्लेम पर ही बनाएं। लो फ्लेम पर टमाटर और प्याज अपना पानी रिलीज़ करेंगे और सब्ज़ी अच्छे से बनकर तैयार होगी। इस तरीके से कुकर का ढक्कन मैंने लगा दिया है और पाँच मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर हम इसे रहने देंगे। पाँच मिनट बाद खोल कर देखते हैं हमारे सब्ज़ी किस तरीके से पककर तैयार हुई है। तो आप देख सकते हैं हमारी सब्ज़ी किस तरीके से पककर तैयार हो गई है और ये बिल्कुल भी मैं आपको दिखाती हूँ, बिल्कुल भी तले में नहीं लगी है। इसमें जो हमने टमाटर और प्याज पहले ही डाला था, टमाटर प्याज की वजह से ये सब्ज़ी भुनी तो है ही, साथ में ये सब्ज़ी चिपकी भी नहीं है और बहुत अच्छी तरीके से हमारे टमाटर प्याज गल गए हैं। ये सब्ज़ी फ्रेंड पूड़ी पराठे के साथ बहुत टेस्टी लगती है। जब भी कोई गेस्ट आए और आपके पास टाइम ना हो या आप ऑफिस जाते हैं, आप kathal ki sabji बनानी है, उस टाइम ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिए। देखिए आप देख सकते हैं वीडियो में हमारी सब्ज़ी अच्छे से गल गई है। फ्रेंड्स आप इसे खाएंगे, ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है। इस सब्ज़ी में आपको बिल्कुल भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है और बहुत ही हेल्दी तरीके से हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। तो चलिए फ्रेंड्स इसकी प्लेटिंग करके दिखाती हूँ मैं। ये देखिए कितनी टेम्पटिंग सी सब्ज़ी लग रही है हमारी, और वो भी बिना मेहनत के, बिना मेहनत के kathal ki sabji बनकर तैयार है। kathal ki sabji बनाने से लोग भागते हैं कि हमें बहुत ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, बहुत सारी तैयारी करनी पड़ेगी, लेकिन ये देखिए बहुत ही आसान तरीके से kathal ki sabji बनाना बताया है मैंने आपको। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, must try recipe है फ्रेंड्स। आप इस तरीके से बनाकर अपने फैमिली मेम्बर को सर्व कर सकते हैं, हस्बैंड को लंच बॉक्स में दे सकते हैं, डिनर टाइम के लिए, लंच टाइम के लिए रेसिपी एकदम परफेक्ट है, बहुत ही अच्छी बनती है फ्रेंड्स। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। Thanks for watching.